Hello everyone, mydreameducation में आप सबका स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ English के कुछ ऐसे वर्ड्स जिनमें Suffix या prefix होते हैं English से हिंदी में। ये वर्ड्स जानने के लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। और गाइज, अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल mydreameducation को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे हमारे वीडियोज़ के अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले हम देखेंगे prefix you से शुरू होने वाले वर्ड। You का मतलब होता है गुड, तो इससे इससे स्टार्ट होने वाला हमारा पहला वर्ड है यूफोनी। यूफोनी का मीनिंग होता है गुड साउंड या श्रुति मधुरता, मतलब मधुर स्वर भी कह सकते हैं। यू का मतलब हो गया गुड और फोन का मतलब है साउंड, इसलिए इन दोनों को मिला करके जो वर्ड बना गुड साउंड। और इसका एडजेक्टिव है यूफोनिक। यूफोनिक मतलब सुरीला। हमारा नेक्स्ट वर्ड है यूलॉजी। यूलॉजी मतलब गुड स्पीच। आ, इसका हिंदी में मीनिंग होता है प्रशंसा भाषण। वह भाषण जिसमें किसी की प्रशंसा की हो उसे हम यूलॉजी कहेंगे। लॉजी जो है, लॉजी जो टर्म है वह लॉगोस से बना है। लॉगोस का मतलब होता है वर्ड और स्पीच, और इसका एडजेक्टिव है यूलॉजिस्टिक, मतलब प्रशंसात्मक। Prefix you से शुरू होने वाला हमारा नेक्स्ट वर्ड है यूफोरिया। यूफोरिया मतलब गुड फीलिंग या उत्साह है, और इसका एडजेक्टिव है यूफोरिक। यूफोरिक मतलब उत्साहपूर्ण। हमारा नेक्स्ट वर्ड है euthanasia. Euthanasia means good death या इच्छा मृत्यु। थैनेटोज, जो थैनेजिया जो टर्म है वह थैनेटोज से लिया गया है, जिसका मतलब होता है डेथ। हमारा नेक्स्ट रूट वर्ड है अल्टर। अल्टर मतलब अदर या अन्य या दूसरे। तो इससे रिले इससे शुरू होने वाला हमारा पहला वर्ड है एल्ट्रुइस्ट। एल्ट्रुइस्ट मतलब परोपकारी। परोपकारी मतलब दूसरों का भला करने वाला। और दूसरा है एल्ट्रुइज्म। एल्ट्रुइज्म मतलब दूसरों का उपकार करने का सिद्धांत। नेक्स्ट वर्ड है अल्टरनेट। अल्टरनेट मतलब एक को छोड़कर दूसरा लेना, इसकी वन एंड टेक अदर मतलब एकांतर। और दूसरा वर्ड है अल्टरेशन। अल्टरेशन मतलब आ चेंज या परिवर्तन। हमारा नेक्स्ट वर्ड है अल्टरकेशन। अल्टरकेशन मतलब वर्बल डिस्प्यूट यानी विवाद। और दूसरा वर्ड है अल्टर ईगो मतलब close friend with mirror image मतलब अत अंतर्ग मित्र।
हमारा नेक्स्ट प्रीफिक्स है ईगो। ईगो मतलब आई या सेल्फ, मतलब स्वयं को महत्व देना। और इससे इससे शुरू होने वाला पहला वर्ड है वर्ड है ईगोइस्ट। ईगोइस्ट मतलब अहमवादी या स्वार्थवादी, जिसमें मतलब सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस खुद को ही वर्ड है ईगोसेंट्रिक।
हमारा नेक्स्ट देता हो।
ईगोसेंट्रिक जो है ईगो और सेंट्रिक से मिलकर बना हुआ है। सेंट्रिक जो टर्म है वह सेंटर से लिया गया है। सेंटर मतलब केंद्र। तो जो ईगोसेंट्रिक पर्सन होता है वह स्वयं को ही यूनिवर्सल का आ, मतलब यूनिवर्स का पूरा केंद्र मानता है कि सिर्फ मैं ही हूँ सबसे इम्पोर्टेंट। तो ये हो तो इसका मतलब हो गया अहम केंद्रता या अहंकारी, मतलब हाई लेवल पर जो अहंकारी होता है उसे हम ईगोसेंट्रिक बोलेंगे।
हमारा।
नेक्स्ट वर्ड है ईगोमानियक। ईगोमानियक मतलब अहंकारी। ईगोमानियक और ईगो और मानियक से मिलकर बना हुआ है। मानियक जो टर्म है वह मैड वर्ड से लिया गया है। मैड का मतलब पागल, तो इसका जो तो इसका मतलब होता है अहंकारी। यह व्यक्ति जो है वह बहुत मतलब इस पर अहंकार का एक पागलपन सवार होगा, ये बहुत डेंजरस होता है। अब बात करेंगे हम Suffix के बारे में। Suffix क्या होते हैं? Suffix जो होते हैं वो वर्ड के लास्ट में ऐड होते हैं। आ, तो हमारा सब पहला Suffix है I N E, ine. Ine का मतलब होता है लाइक या सिमिलर, मतलब के समान या उसके जैसा। तो इससे इससे बनने वाला जो वर्ड है, पहला वर्ड है लियोनाइन। तो यह है लियो और नाइन से मिलकर बना हुआ है। लियो मतलब होता है लॉयन, तो इसका मतलब हो गया सिंह जैसा। और दूसरा वर्ड है कैनाइन। कैनाइन कैनस से मिलके, कैनस और आयन से मिलकर बना हुआ है। कैनस का मतलब होता है डॉग, तो इसका मतलब हो गया है कुत्ते का या कुत्ते जैसा। नेक्स्ट वर्ड है फेलाइन। फेलाइन मीन्स बिल्ली का या बिल्ली जैसा। यह जो शब्द है वह फैलिस से लिया गया है। फैलिस मीन्स होता है कैट। नेक्स्ट वर्ड है पोरशाइन। पोरशाइन मीन्स होता है शुअर का या शुअर के जैसा। पोरशाइन जो है पोरकस और आयन से मिलकर बना हुआ है। पोरकस मीन्स होता है पिग। नेक्स्ट वर्ड है बल्पाइन। बल्पाइन मतलब लोमड़ी के जैसा। आ, तो बल्पाइन जो है वो बल्पस और आयन से मिलकर बना हुआ है। बल्पस मीन्स होता है फॉक्स। नेक्स्ट वर्ड है ल्यूपाइन। ल्यूपाइन मीन्स भेड़िए के जैसा। तो ल्यूपाइन ल्यूपस और आयन से मिलकर बना हुआ है। ल्यूपस का मतलब होता है वॉल्फ, तो इसका मतलब हो गया भेड़िए का जैसा। तो गाइज ये थी हमारे कुछ वर्ड Suffix और prefix से मिलकर बनने वाले। I just hope आप सबको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और आ, हमारे चैनल mydreameducation को सब्सक्राइब कर दें। Thank you.